TATA GROUP के पूर्व चेयरमैन और मुखिया RATAN TATA का 9 अक्टूबर की देर रात निधन हो गया। रतन नवल टाटा न केवल अपने कारोबार के लिए, अपनी दानवीरता के लिए भी सुर्खियों में रहते हैं। RATAN TATA की पहचान न सिर्फ एक उद्योगपति के रूप में थी, बल्कि उन्हें एक समाज सेवी के रूप में भी जाना जाता था। ऐसे में जीवन भर शादी ना करने वाले RATAN TATA के नेटवर्क करीब 38 लाख करोड़ रुपए है। अब सवाल ये उठता है कि जब TATA GROUP के चेयरमैन RATAN TATA जो कि अब इस दुनिया में नहीं रहे, तो अब TATA GROUP की बागडोर कौन संभालेगा? चलिए बात करते हैं उन चेहरों के बारे में जो TATA GROUP के अध्यक्ष बन सकते हैं, जिसमें noel tata, maya tata, neville tata और leah tata के नाम शामिल हैं। अब चलिए जान लेते हैं कि आखिर ये हैं कौन जो TATA GROUP के वारिस बन सकते हैं। noel tata, नवल टाटा की सिमोन से दूसरी शादी से जन्मे noel tata RATAN TATA के सौतेले भाई है। ऐसे में noel tata इस विरासत को संभालने वाले प्रमुख दावेदारों में से एक हैं। noel tata के तीन बच्चे हैं, माया, नेविल और leah tata, जो ग्रुप के संभावित उत्तराधिकारी हो सकते हैं। maya tata, चौंतीस साल की maya tata TATA GROUP में लगातार आगे की ओर बढ़ रही हैं। वेस्ट बिजनेस स्कूल और वॉरविक यूनिवर्सिटी से एजुकेशन हासिल करने के बाद उन्होंने टाटा अपॉर्चुनिटी फंड और टाटा डिजिटल में प्रमुख पदों पर कार्य किया है। विशेष रूप से उन्होंने अपनी रणनीति, कौशल और दूरदर्शिता का प्रदर्शन करते हुए टाटा न्यू ऐप लॉन्च करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। neville tata, बत्तीस साल neville tata फैमिली बिजनेस में सक्रिय रूप से लगे हुए हैं। टोयोटा किर्लोस्कर ग्रुप की मानसी किर्लोस्कर से शादी करने वाले नेविल ट्रेंड लिमिटेड के तहत आने वाली कंपनी स्टार बाजार के हेड हैं। leah tata, उनतालीस साल की leah Tata TATA GROUP के हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में अपनी छाप छोड़ रही हैं। स्पेन के आई बिजनेस स्कूल से पढ़ी leah tata ने ताज होटल, रिसोर्ट्स और पैलेसेस में महत्वपूर्ण पदों पर काम किया है। मौजूदा समय में हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में ग्रुप की मौजूदगी को बढ़ाते हुए इंडिया होटल कंपनी को संभाल रही हैं। इस खबर को लेके आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी खबरों को देखने के लिए जुड़े रहें the thinker TV के साथ। धन्यवाद।